जय हिंद। आज हम लोग देखते हैं कि वायुमंडल का निर्माण किस तरह से हुआ है, उसका ओरिजिन कैसे हुआ है, और हम देखेंगे कि वायुमंडल किस किस चीज़ से मिलके बना हुआ है, क्योंकि वायुमंडल का प्रभाव संपूर्ण जीवों पे है, पूरे पृथ्वी पे है। वायुमंडल नहीं होता तो हमारा अस्तित्व नहीं होता, आपका अस्तित्व नहीं होता, कोई भी पेड़ पौधा जीव जंतु का अस्तित्व ही नहीं होता। हम ये देखेंगे कि वायुमंडल के जो लेयर्स होते हैं, जो बराबर एग्जाम्स में पूछ दिए जाते हैं, वह कहाँ कहाँ पे है और कितनी मोटाई है उसकी, उसकी विशेषताएं क्या है, उसको आज हम लोग पूरी तरह से डिकोड कर लेंगे। एकदम सिंपल भाषा में आसानी से उसको आप समझ जाएंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। उसमें सबसे पहले ये जानते हैं कि वायुमंडल होता क्या है। देखिए वायुमंडल, इसमें एक शब्द लगा हुआ है वायु और एक है मंडल। वायु मतलब एयर या उसको आप गैस कहिए, और मंडल का मतलब होता है आवरण, यानी ढकने वाला, एक प्रकार का खोल, स्फीयर। तो वायुमंडल का सीधा सीधा अर्थ होता है कि पृथ्वी के चारों तरफ से जो गैस का आवरण है वह वायुमंडल कहलाता है। जो पृथ्वी को चारों तरफ से घेरे हुआ है और घेर करके उस पर प्रभाव डालता है, इसको बोलते हैं वायुमंडल। अब देखिए वायुमंडल जो है ना, वह उसकी मोटाई सैकड़ों किलोमीटर तक है। कितनी मोटाई है उसको हम लोग अभी देखेंगे। फिलहाल हम लोग ये देखते हैं कि वायुमंडल बना कैसे है। देखिए पृथ्वी का निर्माण आज से 4.6 अरब साल पहले हुआ, ये तो सभी की पुस्तकों में लिखा हुआ है। जब बनी थी तो आग की गोला थी, ये तो कॉमन सेंस की बात है। धीरे धीरे पृथ्वी ठंडी होती गई है और उसके बाद इस पे जीवन की शुरुआत हुई है। लेकिन जब बनी थी उस समय आग की गोला थी और बहुत गर्म थी, धधक रही थी, तो इसका रोटेशन भी बहुत तीव्र था। आपको पता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पे 24 घंटा में अभी रोटेट कर लेती है, लेकिन उस समय 18 घंटा में रोटेट कर जाती थी। ये बहुत तेज गति से घूमता था और इसके तेज गति से घूमने के कारण एक बल भी लगता है, उसको बोलते हैं केंद्रापसारी बल, जो सब कुछ अपने केंद्र से बाहर की ओर फेंक देती है। तो केंद्र के बाहर की ओर फेंक देती है, तो जब गर्म होकर ठंडा हो रही थी तो इससे जितने भी गैस निकल रहे थे, जितने भी एनर्जी निकल रही थी, वो अंतरिक्ष में जाकर के विलीन हो जा रहा था। उसको पृथ्वी थाम के नहीं रख सकती थी क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल इसका कम था और केंद्रापसारी बल बहुत ज़्यादा था। जब इसका रोटेशन धीरे धीरे कमता है तब इसके अंदर गुरुत्वाकर्षण बल बढ़ जाता है और इस गुरुत्वाकर्षण के कारण जो वायुमंडल है उसका निर्माण हो जाता है। और वायुमंडल में गैस है, धूलकण है, जलवाष्प है, उस सब का इसमें जो है कंसंट्रेशन बढ़ना शुरू हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मिल करके जलवाष्प का भी निर्माण कर देते हैं और उससे जलवाष्प जब संघनन होता है तो ऊपर से वो नीचे गिरती है पृथ्वी पे, तो उससे कारण, उस जल के कारण इस पृथ्वी पे महासागरों का निर्माण हो जाता है। तो इससे महासागर भी बन गए। तो देखा आपने कैसे कैसे क्या बना। सबसे पहले पृथ्वी बना, ठंडा हुआ, उसके बाद इस पे स्थल मंडल का निर्माण होता है, उसके बाद वायुमंडल बनता है और उसके बाद जलमंडल का निर्माण होता है। और तीनों जहां पे मिलते हैं वहां जीवन की शुरुआत हो जाती है, तो उसको बोलते हैं जैव मंडल। तो जैव मंडल का भी निर्माण हो गया। इस तरह से आपने देखा कि कैसे कैसे जैवमंडल बन गया। अब हम आपको बताते हैं कि इसके अंदर में क्या क्या चीज़ है वायुमंडल में। तो उसमें आप देखेंगे कि ये गैस है, एक डस्ट है, एक वेपर है। गैस, इसमें नाइट्रोजन की अधिकता है, आपको पता ही है, 78% है। ऑक्सीजन 20.9%, लगभग 21% के आसपास है। दोनों को मिला दीजिएगा तो काफ़ी बड़ी संख्या हो जाती है। और उसके बाद आर्गन है 0.93%। साथ ही साथ CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड बहुत महत्वपूर्ण गैस है, ये 0.3% मिलता है और 0.03%। उसके साथ ही नियोन, हीलियम, ओजोन और हाइड्रोजन भी थोड़ी मात्रा में मिलती है। अब होता क्या है, देखिए नाइट्रोजन बहुत महत्वपूर्ण गैस है। नाइट्रोजन अगर नहीं होगा तो पेड़ पौधे अपने शरीर में वो प्रोटीन का निर्माण नहीं कर पाएंगे, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण गैस है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि ऑक्सीजन तो देखते हैं कि सभी जीव जंतु को जीवन के लिए एकदम जरूरी है, अगर ये नहीं हो तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, जीवन जीना ही संभव नहीं रहेगा। फिर आर्गन आप देख रहे हैं, इसका भी अपना एक महत्व है। CO2 को देखते हैं, CO2 एक तरह से ग्रीन हाउस का काम करती है, मतलब सूरज की किरणों को ऑब्जॉर्ब करके पृथ्वी के तापमान को बनाए रखती है, तो यह भी बहुत महत्वपूर्ण गैस है। लेकिन इसका संतुलन बना रहना चाहिए, कम है तो भी खतरनाक है, तो उससे क्या होगा कि ग्लेशिएशन हो जाएगा पूरे पृथ्वी पे, तापमान बहुत घट जाएगा, और ज़्यादा मात्रा में बढ़ गया तो फिर तापमान को बढ़ा देगा, global warming पैदा कर देगा, और इससे है कि जीव जंतु का रहना मुश्किल कर देगा। तो ये है। उसके साथ ही साथ बाकी का भी अपना एक महत्व है। साथ ही साथ डस्ट है। डस्ट देखिए, डस्ट का क्या काम है। डस्ट के कारण ही आपको आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। उस पर जब सनलाइट पड़ती है ना डस्ट पे, तो डस्ट क्या करता है, उसका स्कैटरिंग कर देता है, उसका प्रकीर्णन कर देता है, उसका रिफ्लेक्शन कर देता है। तो इससे क्या होता है कि आपको आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, तो डस्ट के कारण है। साथ ही डस्ट का एक बहुत महत्वपूर्ण काम है कि वो आर्द्रताग्राही नाभिक का काम करता है। अब आर्द्रताग्राही नाभिक क्या होता है, hygroscopic nuclie. वह क्या होता है, जब जल की बूंदें बनती है ना, तो जल की बूंदें को बनने के लिए कोई ना कोई एक आधार चाहिए, कहीं ना कहीं पे वह बैठती है जिसके चारों तरफ जल का संघनन होता है, यानी कि एक आर्द्रताग्राही होना चाहिए जिसके चारों तरफ से जल की बूंदें इकट्ठा होगी। कहा जाता है कि 20 लाख जल की बूंदें इकट्ठा जब होती है, छोटी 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 छोटी, तब जाकर के एक बूंद बनता है पूरा का पूरा। तो आर्द्रताग्राही नाभिक वर्षण के लिए अत्यंत जरूरी है, इसके बिना वर्षा ही नहीं होगा। उसके साथ ही साथ वेपर मिलता है, यानी कि जलवाष्प। इस जलवाष्प का काम बहुत महत्वपूर्ण है। जलवाष्प अगर नहीं होता तो इस पृथ्वी पे एक जो औसत तापमान है पृथ्वी का 15 डिग्री सेल्सियस, ये नहीं हो पाता। यानी कि क्या करता है, यह सूरज की किरणों को आने देता है, कुछ मात्रा में उसको ऑब्जर्व करके रखता है ताकि पृथ्वी के तापमान का संतुलन बना रहे। अगर यह नहीं हो तो संतुलन बिगड़ जाएगा और अधिक मात्रा में सर्दी हो जाएगी, और अगर ज़्यादा मात्रा में हो जाए तो गर्मी को भी बढ़ा सकती है। तो ये संतुलन के लिए ज़रूरी है। ये ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है। ग्रीन हाउस में यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मतलब है कि पृथ्वी को गरमाने में यह बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। साथ ही साथ आप जानते हैं कि 0 से लेकर 4% तक इस पूरे वायुमंडल में जलवाष्प पाई जाती है और इसी जलवाष्प के कारण सारा क्रियाकलाप होता है, जैसे बादल का बनना, मेघ का बरसना, कोहरा लगना, कुहासा लगना, ओस गिरना, और आपको देखते हैं कभी कभी जो है हेल स्टॉर्म होने लगता है, है ना, वो उस तरह से चीज़ें होती है, वो सारी की सारी जलवाष्प के कारण ही होती है। जलवाष्प नहीं होगा तो वो क्रियाएं ही नहीं होगी। तो मुझे लगता है कि आप